हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे lucent GK History का Practice Set नंबर 33 और इसके पहले जितने भी Practice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, mugal samarajya का पार्ट 5 होगा और इसके पहले पार्ट 4 अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका पहला प्रश्न होगा कि अकबर ने साम्राज्य विस्तार का आरंभ किस विजय से किया था? तो मालवा विजय के बाद अकबर ने साम्राज्य विस्तार का प्रारंभ किया था। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनेंगे, उस फैक्ट से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस हो सकते हैं सभी क्वेश्चंस इसमें दे दिया गया है, ताकि आने वाले एग्जाम्स में एक भी प्रश्न न छूटे। और इसके पहले वाले 4 वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे से इससे संबंधित कंसेप्ट को बता चुके हैं, तो इसमें हम कोशिश करेंगे अधिकांश क्वेश्चंस लेने का। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। स्मिथ ने अकबर के किस अभियान को ऐतिहासिक दूतगामी अभियान कहा? तो ये कहा गया था गुजरात अभियान, गुजरात अभियान के दौरान कहा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान क्या था? तो असीरगढ़ विजय, असीरगढ़ विजय अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान था। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर के नौ रत्न में से एक बीरबल किस अभियान के समय मारे गया था? तो यूसुफ जाइयों के विद्रोह को दबाते समय बीरबल मारा गया था। ये जो बीरबल था ये अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न था। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा? तो बदायूनी को, बदायूनी को अकबर ने इस्लाम का शत्रु कहा। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने किसे कवि राय अर्थात कविराज की उपाधि दी? तो बीरबल को कविराज की उपाधि दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी? तो वीर सिंह बुंदेला ने, वीर सिंह बुंदेला ने इसकी हत्या कर दी। फ्रेंड्स, अबुल फजल और जहांगीर के बारे में इसके पहले वाले वीडियो में डिटेल से बताया गया है, उसको जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दहसाला बंदोबस्त किससे संबंधित है? तो ये टोडरमल से या टोडरमल से संबंधित हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने किसे कंठाभरणवाणी विलाप की उपाधि दी थी? तो तानसेन को, तानसेन को अकबर ने कंठाभरणवाणी विलास की उपाधि दी थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल वंश के संदर्भ में पिता के रहते बादशाह पद प्राप्त करने वाला प्रथम प्रयास करने वाला शहजादा कौन था? तो यह था जहांगीर। नेक्स्ट प्रश्न है, शासक बनने के बाद बारह अध्यादेश जारी करने वाला मुगल बादशाह कौन था? तो ये था जहांगीर। नेक्स्ट प्रश्न है, किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया? तो जहांगीर के समय, जहांगीर के समय कंधार जो क्षेत्र था वह मुगलों के हाथ से निकल गया। फ्रेंड्स, मैंने बोला था कि जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनेंगे उनसे संबंधित सभी प्रश्नों को दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं, जैसे बात किया गया था जहांगीर की, तो जहांगीर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं सबसे संबंधित इसमें प्रश्न दे दिया गया है, ताकि आने वाले एग्जाम्स में एक भी प्रश्न न छूटे। और फ्रेंड्स, इस सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप लूसेंट बुक से थ्योरी पढ़ सकते हैं, क्योंकि यह भी चैप्टर वाइज है और उसमें से भी चैप्टर इस चैप्टर को निकालेंगे और वहां से थ्योरी पढ़ेंगे और इसको सेट को प्रैक्टिस करेंगे तो आपका क्वेश्चन साथ साथ याद हो जाता है। ये देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? तो ये जहांगीर की महत्वपूर्ण उपलब्धि है। नेक्स्ट प्रश्न है कि शासक को जहांगीर ने फरजद अर्थात पुत्र की उपाधि से सम्मानित किया? तो बीजपुर के शासक आदिल शाह को सम्मानित किया अर्थात उपाधि दिया था, उपाधि से सम्मानित किया। नेक्स्ट प्रश्न है, मैंने अपना राज अपनी प्यारी बेगम के हाथों में एक प्याला शराब और एक प्याला शोरबे के लिए बेच दिया है, यह किसकी युक्ति है? तो यह युक्ति है जहांगीर की। नेक्स्ट प्रश्न है, जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूं, किस मुगल शासक ने कहा? तो यह जहांगीर ने ही कहा। नेक्स्ट प्रश्न है, शाहजहां का मूल नाम क्या था? तो शाहजहां का मूल नाम खुर्रम था। नेक्स्ट प्रश्न है, शाहजहां ने किसे मलका ए जमानी की उपाधि दी थी? तो इनके द्वारा जो उपाधि दिया गया था वह अर्जुमंद बानो बेगम अर्थात मुमताज महल को दिया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, शाहजहां ने किसे शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? तो दारा शिकोह को ये दोनों उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य हुए उत्तराधिकारी युद्धों में सबसे निर्णायक युद्ध कौन माना जाता है? तो ये सामूगढ़ का युद्ध माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब ने अपने पिता को किस किले में नजरबंद कर दिया, जहां आठ वर्ष के बाद ही नजरबंदी के हालत में ही शाहजहां की मौत हो गई? तो आगरा के किला में मौत हो गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, किस जाट नेता ने बादशाह अकबर के मकबरे को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया? तो राजा राम ने। राजा राम ने उनकी कब्र को खोदकर उसके हड्डियों को जला दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मुगल बादशाह को उसकी प्रजा शाही वेश में एक दरवेश अर्थात फकीर कहती थी? तो ये औरंगजेब को कहती थी। नेक्स्ट प्रश्न है, दीवान ए वजीरात ए कुल नामक नए पद की स्थापना किसने की थी? तो यह एक पद था जिसकी स्थापना अकबर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतिम रूप से जजिया कर समाप्त करने वाला मुगल बादशाह कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला था, जो अंतिम रूप से जजिया कर को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, हस्तांतरण के लिए आरक्षित भूमि को मुगल काल में क्या कहा जाता था? तो उस भूमि को पैराकी या पायबाकी कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासन काल में उत्पन्न हुई? तो ये औरंगजेब के काल में उत्पन्न हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा है। ये भारत में चार बाग शैली का जो प्रथम मकबरा है, यह मकबरा है हुमायूं का मकबरा। नेक्स्ट प्रश्न है, पिट्रा ड्यूरा का आरंभ किसने किया था? तो ये जहांगीर के द्वारा ही आरंभ किया गया था। इसके लिए इसके बारे में अधिक डिटेल में जानने के लिए इसके पहले वाले वीडियो को अवश्य देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कौन सी पहली इमारत है जिसका निर्माण पूर्व रूपेण संगमरमर से हुआ है और जिसमें पिट्रा ड्यूरा का प्रयोग हुआ है? तो ये एतमाद उद दौला का मकबरा है जहां पर पिट्रा ड्यूरा का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? तो शाहजहां का जो काल है वह संगमरमर का काल कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ए दिल कुशा के रचनाकार कौन थे? तो भीमसेन सक्सेना कायस्थ थे इसके रचनाकार। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबरनामा किसने लिखा? तो अबुल फजल के द्वारा ही अकबरनामा लिखा गया। नेक्स्ट प्रश्न है, एतमाद उद दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो ये नूर जहां के द्वारा बनवाया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मध्यकालीन शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? तो शेर शाह के द्वारा पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो इनके द्वारा वीणा बजाया जाता था औरंगजेब के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, जहांगीर को कहाँ दफनाया गया? तो जहांगीर को लाहौर में दफनाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? तो हरिविजय सूरी, हरिविजय सूरी को अकबर ने बहुत सम्मानित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत में कौन बादशाह था? तो उसमें अकबर बादशाह था। नेक्स्ट प्रश्न है, शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया? तो पीटर मुंडी, पीटर मुंडी जो यूरोपीय यात्री था वही भारत आया। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने दीन ए इलाही वर्ष डैश में प्रारंभ किया था? तो ए पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में प्रारंभ किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, बाबर ने सर्वप्रथम बादशाह की पदवी धारण की थी, ये कहाँ धारण की थी? तो काबुल में सर्वप्रथम बाबर ने बादशाह की पदवी धारण की थी। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट एग्जाम्स के लिए, और इसमें अधिकांश प्रश्न प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, तो इन सभी सेटों को आप अच्छे से प्रैक्टिस करें, साथ ही लूसेंट बुक से थ्योरी भी पढ़ें ताकि क्वेश्चंस आपको साथ-साथ याद हो जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो, वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।